नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का technoworld में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं मार्केट के दो सबसे बेस्ट गेमिंग लैपटॉप्स को। जी हाँ दोस्तों, HP Omen 15 जो कि करंटली इंडियन मार्केट का सबसे बेस्ट गेमिंग लैपटॉप है, उसको हम कंपेयर कर रहे हैं Acer Helios 300 के साथ में, जो कि अभी तक इंडिया में लॉन्च हुआ नहीं है, लेकिन फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पे उसकी लिस्टिंग आ चुकी है, तो कभी भी वो इंडिया में लॉन्च हो सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे HP Omen 15 को Acer Helios 300 के साथ में। अब दोस्तों अगर हम सबसे पहले स्टार्ट करें यहाँ पे कंपैरिजन करना प्रोसेसर से, तो यहाँ पे हमको Acer Helios 300 में जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो है 10 generation Core i7 10750H processor, जिसमें आपको 6 कोर्स मिलते हैं और जिसका बूस्ट क्लॉक है अप टू 5 गीगाहर्ट्ज तक का। वहीं पे आपको HP Omen 15 में जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो है AMD Ryzen 7 4800H processor. यहाँ पे दोस्तों आपको जो बेस स्पीड देखने को मिलेगी वो है 2.9 गीगाहर्ट्ज की और जो मैक्सिमम स्पीड देखने को मिलेगा वो है 4.3 गीगाहर्ट्ज का। और दोस्तों यहाँ पे इस Ryzen 7 के प्रोसेसर में आपको कुल मिला के 8 कोर्स मिलते हैं। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे आपको HP Omen 15 में 8 कोर्स का प्रोसेसर मिल रहा है और दोस्तों यहाँ पे Helios 300 में आपको 6 कोर्स का प्रोसेसर मिल रहा है। अगर दोस्तों यहाँ पे आप इन दोनों ही प्रोसेसर को आप कंपेयर करेंगे गेमिंग के लिए, तो यहाँ पे आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है AMD Ryzen 7 4800H processor में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे फास्टर आपको मल्टी कोर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, जो कि आपको काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होता है गेमिंग के लिए। तो दोस्तों इसीलिए यहाँ पे अगर हम बेटर परफॉर्मेंस की तरफ जाएं लाइक गेमिंग में, तो यहाँ पे AMD Ryzen 7 clear winner है यहाँ पे। अब दोस्तों इसके बाद में अगर मैं बात करूं यहाँ पे मेमोरी की यानी कि रैम की, तो यहाँ पे आपको दोनों ही लैपटॉप्स में सिक्सटीन जीबी का D D R four thirty two hundred megahertz का रैम देखने को मिल जाता है। दोस्तों इन दोनों ही लैपटॉप्स में जो आपको रैम देखने को मिलता है वो डुअल चैनल रैम है, यानी कि यहाँ पे दो स्टिक्स लगे हुए हैं एट एट जीबी के। अगर आपको बाद में एक्सपैंड करना है इसकी मेमोरी को अप टू थर्टी टू जीबी तक, तो आपको इन दोनों स्टिक्स को डिस्कार्ड करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको अटैच करना पड़ेगा दो अलग स्टिक्स को लाइक सिक्सटीन सिक्सटीन जीबी का। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स जो है सपोर्टेड है up to thirty two GB of memory, यानी कि आप एक्सपैंड कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं up to thirty two GB of memory और रैम के। इसके बाद में दोस्तों बात करें अगर स्टोरेज की इन दोनों ही लैपटॉप्स में, तो यहाँ पे आपको Acer Helios 300 में जो स्टोरेज मिलता है वो है 512 जीबी का NVMe SSD। वहीं पे आपको HP Omen 15 में जो स्टोरेज मिल रहा है वो है वन टीबी का NVMe SSD। और दोस्तों इसके बाद में चलिए बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के बारे में इन दोनों ही लैपटॉप्स में, वो है दोस्तों ग्राफिक्स कार्ड। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए Acer Helios 300 में जो ग्राफिक्स कार्ड आपको मिलता है वो है overclockable NVIDIA GeForce RTX 2070 with Max-Q design. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपके पास में एट जीबी का dedicated G D D R six V RAM आपको मिलता है, वो भी RTX 2070 Max-Q का। वहीं पे दोस्तों HP Omen 15 में जो आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है वो है RTX 2060 six GB का G D D R six V RAM. तो दोस्तों यहाँ पे आपको Helios 300 में एक बेटर ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलता है और ज्यादा परफॉर्मेंस वाला ग्राफिक्स कार्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है Helios 300 में। अब दोस्तों चलिए इसके बाद में कंपैरिजन करते हैं हम दोनों ही लैपटॉप्स के डिस्प्ले को। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए डिस्प्ले में भी हमको काफी यहाँ पे डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। दोनों ही लैपटॉप के जो डिस्प्ले है वो फुल एचडी रेजोल्यूशन के, यानी कि टेन एटी पी रेजोल्यूशन के हैं। और दोस्तों कलर गैमेट और एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पे आपको Helios 300 में जो कलर गैमेट मिलता है वो hundred percent S R G B है। वहीं पे आपको और वहीं पे आपको जो HP Omen 15 में जो कलर गैमेट मिलता है वो है seventy two percent N T S मतलब कि 99% sRGB। तो दोस्तों ये कंपैरेबल एक्यूरेसीज हैं, लाइक हम बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेंगे एक्यूरेसी में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो एक चीज़ में आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलने वाला है वो है रिफ्रेश रेट में। जी हाँ दोस्तों, helios 300 में आपको 240 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है, वहीं पे 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिलेगा HP OMEN 15 में। दोनों ही लैपटॉप्स के जो डिस्प्लेज हैं दोस्तों वो एंटी ग्लेयर हैं, आईपीएस और 300 नेट्स के ब्राइटनेस आपको देते हैं। और दोस्तों चलिए इसके बाद में बात करते हैं इन दोनों ही लैपटॉप्स में मिलने वाले कीबोर्ड के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों ही लैपटॉप्स में सेम कीबोर्ड देखने को मिलता है, कोई भी डिफरेंस नहीं यहाँ के कीबोर्ड में। और दोस्तों इसके बाद में अगर हम बात करें थर्मल्स की, तो दोस्तों यहाँ पे Acer Helios 300 में fourth gen Aeroblade 3D technology आपको देखने को मिलती है थर्मल्स के लिए। वहीं पे आपको HP OMEN 15 में डुअल फैंस देखने को मिलते हैं, दो वेंट्स बैकवर्ड्स हैं और एक वेंट राइट साइड में आपको मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों ही लैपटॉप्स के जो थर्मल्स है काफी अच्छे, काफी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करते हैं हीट को और थर्मल्स को। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स में जो थर्मल्स है इक्विवेलेंट और काफी अच्छा देखने को मिलता है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे बैटरी के ऊपर, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जो बैटरी आपको मिलती है helios 300 में वो 4 सेल की 59 वाट आवर की बैटरी है। वहीं पे HP OMEN 15 में जो आपको बैटरी मिलती है वो 6 सेल की 70.9 वाट आवर की बैटरी है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बेटर बैटरी लाइफ देखने में मिलेगा HP OMEN 15 में। और दोस्तों फाइनली चलिए कंपेयर करते हैं इन दोनों लैपटॉप्स के प्राइसिंग को। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको जो यहाँ पे helios 300 का जो प्राइसिंग अभी तक अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे अगर हम यहाँ पे एक्सपेक्टेड प्राइसिंग कंसीडर करें इस लैपटॉप का, तो यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग वो 1,20,000 तक है। वहीं पे HP OMEN 15 जो है उसका जो प्राइसिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वो है 1,25,000। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए प्राइसिंग में काफी डिफरेंस यहाँ पे नहीं देखने को हमको मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों स्पेसिफिकेशंस में काफी ज्यादा डिफरेंस हमको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे डिस्प्ले जो है वो बेटर है helios 300 में, जो ग्राफिक्स कार्ड है वो बेटर है helios 300 में। और वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करें प्रोसेसर की तो वो बेटर हमको देखने को मिलता है गेमिंग परफॉर्मेंस के कंसिडरेशन में HP OMEN 15 में। दोस्तों बेटर यहाँ पे स्टोरेज आपको देखने को मिलता है HP OMEN 15 में। और दोस्तों बेटर बैटरी लाइफ भी आपको देखने को मिलता है HP OMEN 15 में। लेकिन दोस्तों अगर हम कंसिडरेशन करें यहाँ पे लाइक गेमिंग के परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए गेमिंग का परफॉर्मेंस डायरेक्टली कोरिलेटेड है एक बेटर डिस्प्ले के और एक बेटर ग्राफिक्स कार्ड के। तो दोस्तों इसीलिए यहाँ पे मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर प्राइसिंग बहुत ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे नहीं क्रिएट होता है तो आपको फिर भी यहाँ पे helios 300 के साथ में जाना चाहिए। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको i7 processor भी मिल रहा है तो भी आपको यहाँ पे गेमिंग का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको मिल रहा है 2070 Max-Q ग्राफिक्स कार्ड, वो भी 240 हर्ट्ज के डिस्प्ले के साथ में। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ यहाँ पे कि लाइक HP का यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन खराब है। आप अगर Ryzen processor के साथ में जाना चाहते हैं तो HP का यहाँ पे प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, लाइक यहाँ पे आपको ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी अगर मैं यहाँ पे कंसिडरेशन करूँ इन दोनों लैपटॉप्स को, तो मेरा कंसिडरेशन अल्टीमेटली helios 300 के लिए रहेगा, क्योंकि वो स्पेसिफिकली बना हुआ है यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए। और दोस्तों इसके बाद में अगर हम कंपैरिजन करें यहाँ पे लाइक HP में ही, यहाँ पे अगर हम फाइनली कंपैरिजन करें एक बार, तो दोस्तों देखिए HP में एक और लैपटॉप अवेलेबल है जो 1,71,000 में अवेलेबल है, जिसमें आपको एग्जैक्टली वही कॉन्फ़िगरेशन जो आपको helios 300 में मिल रहा है वही कॉन्फ़िगरेशन आपको देखने को मिलता है, लेकिन 1,71,000 में देखने को मिलता है विद सम माइनर डिफरेंसेस। जैसे कि दोस्तों प्रोसेसर जो है एग्जैक्टली सेम है, i7-10750H processor आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, सिक्सटीन जीबी का आपको यहाँ पे रैम देखने को मिला है दोनों ही लैपटॉप्स में, और वन टीबी का यहाँ पे आपको एसएसडी देखने को मिला है जो कि ऑलमोस्ट डबल है helios 300 के। वहीं पे आपको जो HP OMEN 15 में जो 1,71,000 के मॉडल में जो ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है वो है RTX 2070 super Max-Q graphics card. और दोस्तों इसके बाद में अगर हम बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको बेटर डिस्प्ले देखने को मिलता है HP OMEN 15 में, जो कि 1,71,000 पे आपको मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको HP OMEN 15 में 300 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, जो कि काफी बेटर है, और 100% SRGB और एंटी ग्लेयर और IPS technology आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद में दोस्तों बाकी कॉन्फ़िगरेशन एग्जैक्टली यहाँ पे सेम है, कोई भी डिफरेंस वहां पे नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे प्राइसिंग में काफी ज्यादा यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है, लाइक 2070 आपको सुपर मैक्स क्यू मिल रहा है और 300 हर्ट्ज का यहाँ पे आपको डिस्प्ले मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम इन दोनों फीचर्स को कंपेयर करें helios 300 के साथ में, तो ये बेटर फीचर्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं HP OMEN 15 में। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर आप यहाँ पे चॉइस करना चाहेंगे इन तीनों लैपटॉप्स के बीच में अभी, तो फिर भी मैं यहाँ पे चॉइस लूंगा कि helios 300 के साथ में जाना आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे helios 300 में ऑलरेडी आपको RTX 2070 Max-Q graphics card देखने को मिल रहा है, 240 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, और दोस्तों एक बेटर प्राइसिंग पे आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इसीलिए मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप ज्यादा यहाँ पे अमाउंट इन्वेस्ट मत करिए, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कुछ माइनर अपग्रेड्स के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऑलरेडी एक बेटर ग्राफिक्स कार्ड और बेटर डिस्प्ले मिल रहा है। तो दोस्तों इसीलिए मैं सजेस्ट करना चाहूंगा कि आपको और ज्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए लाइक 1,71,000 तक HP OMEN 15 में, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी आपको यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन लैपटॉप मिल रहा है गेमिंग के लिए, जो कि लाइक वन ऑफ द सबसे बेस्ट लैपटॉप हो सकता है मार्केट में। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा फाइनल चॉइस जो होगा वो helios 300 के लिए होगा। आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए क्या बेटर होगा, Ryzen का प्रोसेसर या फिर Intel का प्रोसेसर। आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइए कि आप Ryzen के प्रोसेसर के साथ में जाना चाहेंगे या फिर Intel के प्रोसेसर के साथ में जाना चाहेंगे, या फिर इन तीनों मॉडल्स में से आप किस मॉडल के साथ में जाना चाहेंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। दोस्तों मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।